अफगानिस्तान की राजधानी काबुल में शुक्रवार को दो आतंकियों ने भीड़ के बीच अंधाधुंध फायरिंग कर दी। हमले में उनतीस लोगों की मौत हो गई, इकसठ घायल है। बाद में सुरक्षाकर्मियों ने दोनों आतंकियों को मार गिराया।
आतंकी संगठन आईएस ने हमले की जिम्मेदारी ली है। हताहत हुए लोग हिज्ब ए वहदत पार्टी के नेता अब्दुल अली मजारी की पहली बरसी पर उन्हें श्रद्धांजलि देने जुटे थे। हाल में अमेरिका और तालिबान के बीच हुए शांति समझौते के बाद यह सबसे बड़ा आतंकी हमला है। अफगानिस्तान के राष्ट्रपति अशरफ गनी ने हमले की निंदा की है। उन्होंने ट्वीट किया, यह हमला अफगानिस्तान की राष्ट्रीय एकता और मानवता पर प्रहार है। Bureau report, Dabang news.